EV cars versus hybrid cars EV cars के अंदर आपको सिर्फ 5% GST देना होगा जबकि normal car के लिए आपको 43% तक GST देना होता है साथ ही साथ EV cars में आपको बहुत सारे tax exemptions भी मिल जाते हैं और 10,000,000 रुपे तक की subsidy भी मिल जाती है और EV cars में कोई vibration नहीं होते हैं जादा power और जादा torque मिल सकता है torque तो बहुत जादा मिलता है जिसकी वज़ेस आपको ride quality और dry quality भी बहुत अच्छी मिलती है बात करें hybrid cars की तो क्योंकि ये petrol से चल रही है आपको charging की चिंता नहीं करनी होती है सिर्फ battery लगी होती है help करने के लिए engine की जिसकी वज़ेसे इसका mileage बढ़ाया जा सके जिसकी वज़ेसे जहां normal car 12-13 km निकालती है वही hybrid cars औची से 30 km per litre का mileage भी दे देती है EV cars की तरह hybrid cars में range की चिंता नहीं होती कि भाई 500 km जाने के बाद मुझे रुप करके charge करना होगा और भले ही आपने hybrid car के लिए tax EV की तुलना में बहुत जादा दिया है फिर भी EV की तुलना में इसकी cost हमेशा कम रहती है और hybrid cars आपको काफी कम पैसों में मिल जाती है